मशहूर पंजाबी कवि हुए हैं। उनकी एक ख़ास विचारधारा थी जो रेडिकल थी और वो एक तरह के कम्युनिस्ट हार्ड लाइन कम्युनिस्ट विचारधारा से प्रभावित थे। बहुत मशहूर कवि हैं, बहुत ही क्रांतिकारी कवि हैं। उन्होंने ये कविता लिखी थी, अब मैं विदा लेता हूँ। इस कविता का बैकग्राउंड कुछ ऐसा है जैसे कवि कहीं खो सा गया हो और कुछ भी अब उसके सामने नज़र नहीं आ रहा, उसको अपनी ज़िंदगी का अब कोई मतलब समझ में नहीं आ रहा और उसे कुछ पर्पज़ नहीं दिख रहा, तो उसने ये कविता उस बैकग्राउंड में शायद लिखी हो, पता नहीं। कविता कुछ इस तरह है कि अब विदा लेता हूँ मेरी दोस्त, मैं अब विदा लेता हूँ। मैंने एक कविता लिखनी चाहिए थी, सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती, सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती। उस कविता में महकते हुए धनिए का ज़िक्र होना था, ईख की सरसराहट का ज़िक्र होना था। उस कविता में वृक्षों से टपकती ओस और बाल्टी में दूहे दूध पर गाती झाग का ज़िक्र होना था और जो भी कुछ मैंने तुम्हारी जिस्म में देखा उस सब का ज़िक्र होना था। उस कविता में मेरे हाथों की सख्ती को मुस्कुराना था, मेरे जांघों की मछलियों को तैरना था और मेरी छाती के बालों की नरम शॉल में से स्निग्धता की लपटें उठनी थी। उस कविता में तेरे लिए, मेरे लिए और ज़िंदगी के सभी रिश्तों के लिए कुछ न कुछ होना था मेरी दोस्त, लेकिन बहुत ही बेस्वाद है दुनिया के इस उलझे हुए नक्शे से निपटना। और यदि मैं लिख भी लेता शगुनों से भरी वह कविता, तो वह वैसे ही दम तोड़ देती तुम्हें और मुझे छाती पर बिलखते छोड़कर। मेरी दोस्त, कविता बहुत ही निसत्व हो गई है, जबकि हथियारों के नाखून बुरी तरह बढ़ आए हैं और अब हर तरह की कविता से पहले हथियारों के ख़िलाफ़ युद्ध करना ज़रूरी हो गया है। युद्ध में हर चीज़ की बहुत आसानी से समझ लिया जाता है। युद्ध में हर चीज़ को बहुत आसानी से समझ लिया जाता है, अपना या दुश्मन का नाम लिखने की तरह। और इस स्थिति में मेरी तरफ़ चुंबन के लिए बढ़े होठों की गोलाई को धरती के आकार की उपमा देना या तेरी कमर के लहरने की समुद्र की सांस लेने से तुलना करना बड़ा मजाक सा लगता है, सो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। तुम्हें मेरे आँगन में मेरे मेरा बच्चा खिला सकने की तुम्हारी ख्वाहिश को और युद्ध के समूचेपन को एक ही कतार में खड़ा करना मेरे लिए संभव नहीं हुआ और अब मैं विदा लेता हूँ। मेरी दोस्त, हम याद रखेंगे कि दिन में लोहार की भट्टी की तरह तपने वाले अपने गाँव के टीले रात को फूलों की तरह महक उठते हैं और चांदनी से पगे हुई ईख के सूखे पत्तों के ढेर पर लेटकर स्वर्ग को गाली देना बहुत संगीतमय होता है। हाँ, यह हमें याद रखना होगा क्योंकि जब दिल की जेबों में कुछ नहीं होता, याद करना बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इस विदाई के पल शुक्रिया करना चाहता हूँ उन सभी हसीन चीज़ों का जो हमारे मिलन पर तंबू की तरह तनती रहीं और उन आम जगहों का जो हमारे मिलने से हसीन हो गईं। मैं शुक्रिया करता हूँ अपने सिर पर ठहर जाने वाली तेरी हर हल्की और गीतों भरी हवा का, जो मेरे दिल लगाए रखती थी तेरे इंतज़ार में। रास्ते पर उगी हुई रश्मि घास का, जो तुम्हारी लरचती चाल के सामने हमेशा बिछ जाता था। टिंडों से उतरी कपास का, जिसने कभी भी कोई उज़्र न किया और हमेशा मुस्कुरा कर हमारे लिए सेज बन गई। गन्नों पर तैनात पिद्दियों का, जिन्होंने आने जाने वालों की भनक रखी। जवान हुए गेहूँ के बलियों का, जो हम बैठे हुए न सही लेटे हुए तो ढकती रही। मैं शुक्रगुजार हूँ सरसों के नन्हे फूलों का, जिन्होंने कई बार मुझे अवसर दिया तेरे केशों से पराग केसर झाड़ने का। मैं आदमी हूँ, बहुत कुछ छोटा छोटा जोड़ कर बना हूँ और उन सभी चीज़ों के लिए जिन्होंने मुझे बिखर जाने से बचाए रखा, मेरे पास आभार है। मैं शुक्रिया करना चाहता हूँ। प्यार करना बहुत ही सहज है, जैसे कि जुल्म को झेलते हुए खुद को लड़ाई के लिए तैयार करना, या जैसे गुप्तवास में लगी गोली से किसी गुफा में पड़े रहकर जख्म के भरने के दिन की कोई कल्पना करे। प्यार करना और लड़ सकना, जीने पर ईमान ले आना मेरी दोस्त यही होता है। धूप की तरह धरती पर खिल जाना और फिर आलिंगन में सिमट जाना, बारूद की तरह भड़क उठना और चारों दिशाओं में गूंज जाना, जीने का यही सलीका होता है। प्यार करना और जीना उन्हें कभी नहीं आएगा जिन्हें ज़िंदगी ने बनिया बना दिया। जिस्म का रिश्ता समझ सकना, खुशी और नफ़रत में कभी भी लकीर न खींचना, ज़िंदगी के फैले हुए आकार पे फ़िदा होना, सहम को चीर चीर कर मिलना और विदा होना बड़ी शूरवीरता का काम होता है मेरी दोस्त। Ab maivideta हूँ। तो भूल जाना तुम्हें, मैंने तुम्हें किस तरह पलकों में पाल कर जवान किया, कि मेरी नज़रों से, मेरी नज़रों ने क्या कुछ नहीं किया। तेरे नक्शों की धार बांधने में कि मेरी चुंबनों ने कितना खूबसूरत कर दिया। तेरे चेहरे के, चेहरे की मेरी आलिंगनों ने तेरा मोम जैसा बदन कैसे सांचे में ढाला। तू यह सभी भूल जाना मेरी दोस्त, सिवा इसके कि मुझे जीने की बहुत इच्छा थी कि।